नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ, फैट को ख़त्म करने के विषय में। अपने शरीर को तैयार कीजिए खुद से ही फैट को ख़त्म करने के लिए। जानिए कैसे। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel crazy India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप बीमारियों के लिए औषधि घर पर ही बनाकर उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। अब मैं बात करूंगा अपने शरीर को तैयार कीजिए खुद से ही फैट को ख़त्म करने के लिए, how to lose weight without exercise. आज की अनियमित लाइफस्टाइल में वजन का बढ़ना एक आम समस्या है। हम अपने जीवन शैली में थोड़ा सा सुधार करके वजन बढ़ने की इस समस्या को रोक सकते हैं। अगर आप अपने लाइफस्टाइल पर ध्यान दें तो आपका वजन घटने घटाने के लिए जिम जाने की ज़रूरत नहीं होगी। आज हम आपके लिए कुछ ऐसे ही वेटलेस weight loss प्रोग्राम बता रहे हैं जिसके ज़रिए आप बिना किसी एक्सरसाइज के भी weight loss कर सकते हैं। आप कैलोरी कैलोरी को बर्न करने के लिए नीट का इस्तेमाल करें, N E A T. NEAT का मतलब है नॉन एक्सरसाइज एक्टिविटी थर्मोजेनेसिस, यानी हम जो भी मूवमेंट करते हैं उसको लेकर यह एक फैंसी टर्म है। एक शोध के मुताबिक हर किसी के एक्टिविटी का स्तर भिन्न-भिन्न होता है। एक दिन में नीट के जरिए व्यक्ति 2000 तक कैलोरी कम कर सकता है। इसके अलावा इन टिप्स को भी फॉलो करें। ऑफिस में कैलोरी बर्न करें। ऑफिस में दिन भर बैठे ना रहें, बल्कि जब भी मौका मिले थोड़ा इधर-उधर टहलें। शोधों का कहना है ऑफिस में दिन भर बैठे रहने से वजन बढ़ता है। अगर आप डेस्क की जॉब करते हैं तो हर घंटे में 15 मिनट का रेस्ट लेकर थोड़ा टहलें। आप लिफ्ट की जगह सीढ़ियों का इस्तेमाल करें। आप अपने रिलैक्स के वक्त में कितने भी घंटे टीवी के आगे बैठी रहती होंगी, इस दौरान बीच-बीच में उठकर इधर-उधर टहलें और अपनी कैलोरी बर्न करें। जब घर में हों तो खुद ही झाड़ू पोछा लगाएं, इससे काफ़ी कैलोरी बर्न होती है और आपका मोटापा कम होता है। बच्चों के साथ खेलकर भी आप अपनी कैलोरी बर्न कर सकते हैं।
आप सुबह अपने बच्चों को बस स्टैंड तक छोड़ने जाएं और इसी तरह लेने भी। इस तरह से आप गतिशील रहते हैं और आपकी कैलोरी बर्न होती है और आपका मोटापा कम होता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अपने शरीर को तैयार कीजिए खुद से ही Fat को ख़त्म करने के लिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल crazy India को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिनसे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।